गीडी के राज धनवार के प्रदेश प्रसिद राज छट घाट पर आज छट के खरना के साथ ही तिन दिवस ये छट मेले का अगाज हो गया है यहां की आकरशक वालोकिक सजावट मेले को देखने के लिए लोगों का जन सहलाब उणना सुरू हो गया है यहां की भवता और मेले का आनन उठाने के लिए राज के कोने कोने से और आजपास के गाउं से लाखों के संख्या में लोग वहां पहुंचते हैं यह ववस्था को बनाया रखने वच्छठ पूजा समिति के सदस्व प्रशासन सहित धनवार के लोग दीन रात लगे रहते हैं राज छट गाट पर शक्वा के पत्ते के दोने से बनाया गया है सुर्य मंदिर और नदी पर यह बनाया गया और नाओ का कार पूल जुरासिप पार की तरह है वहीं जगह पे आकरशक तोरण द्वार लाइटिंग गेट आदी कई कलाकृतियों को देखकर लोग मंत्र मुग्द हो रहे हैं और वहीं मेला में लगे लेक्टिक जूले मौत का कुवां मीना बजार आदी चीजों का भी लोग लुथ पूठा रहे हैं वहीं दिवान टोला छट गाट में भव्य सुर्य मंदिर चलंत मुर्ती कई तरह के प्रतिमाएं आकरशक लाइटिंग गेट सहीत कई चीजों बनाए गए हैं और बता दे कि छट गाट सहीत पूरा राजधनवार बजार दुलन की तरह सजा हुआ है यहां पर अकरशक वाड़ के सजावट से तीन दिनों तक राज दिन की दुल यहां मिट जाती है हो सकता है कुछ लोगों को असुविधा हो सकती है लेकिन लागों को अगर इसुविधा होती है तो उसके लिए एक प्रयास किया गया है और इसी के तहट हम लोगों ने 6 किलमीटर के जोन को सुरक्षित बनाने का प्रयास किया है जो बगोदर से गारियां आती हैं उन्हें बरजो मूर के पास यानि भाभाई स्कूल के पास जो आती है खोरी मूर के तरब से उसको हाइ स्कूल ग्राउन के पास में रोका जा रहा है पिछले दो सालों से कोरोना की वज़े से एक भीड नहीं हुई थी चुकि सरकार का बहुत सारा गाइडलाइन था जिसको सभी को पालन करना था इस बार मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि हमारे पुलिश कर्मी जितने भी पॉइंट है जिसको हम लोग चिनीत किये हैं उस पर मुस्तेद रहेंगे हर पॉइंट में जो है मजिश्टेट के साथ मुस्तेद रहेंगे इंट्रेंस एग्जिट में जो ब्रीफिंग किया गिया है वो ब्रीफिंग में सभी पतादी कारी को अभी फिजिकली बता दिया गिया है मेले छेतर में जो क्राउड आएगा भीड अच्यदिक होने की समभावना है जो कि छट महा परव जो है दो साल जो कोरोना काल था उसमें परवावित रहा इस बार काफी बिड़ पनी की समभावनाए है तो आपको ये बता दना चाहते हैं कि बेफिक्र होके आप मेले में आए और भक्ति भाव से छटी मेले चाहते हैं